हाँ, यह मैं कहाँ पर आचुका हूँ guys, यह मैं कहाँ पर आचुका हूँ, यह तू एक मिरे को ट्रेन लग रही है, जिसके अंदर बहुत सारे passengers हैं, एंड साथ में मेरा भाई भी है, जो की सामने बैथा हुआ है seat पर, लेकिन यह भी सोकर नहीं उठा है, भाई, प्लीस उट यार यह देख हम लोग कहां पर आचुके हैं हम लोग एक नई location पर आचुके मेरे बाई प्लीज उट जा या तू क्यों जा सो रहा है भाई प्लीज उट जा हाँ वो गेट पर कौन हा रहा है सामने से जोकी ट्रेन के अंदर एंटर कर रहा है गाइस कोई तो आ चुका है सामने से कोई तो सामने से पक्का आ रहा है हाँ कहीं वो कोई स्कैरी मॉंस्टर तो नहीं है अरे उठजा भाई उठजा अबे कब उठेगा प्लीस उठजा यार उठता क्यों नहीं भाई प्लीज उठ जा ये दे क्या हो रहा है वो मॉंस्टर सारे के सारे पैसेंजर्स को मार रहे है उठ जा भाई उठ जा अरे भाई क्या हो गया क्यों उठा रहे है अतनी अच्छी नेंद आ रही थी मुझे अबे इस तरफ देख कौन आ चुका है बाई और हम लोग कहां पर है यह देख हाँ? भाई कौन आ रहे हैं अब लोग कहां पर हैं? भाई क्या हुआ भाई हम लोग एक ट्रेन के अंदर आ चुके हैं पता नहीं कैसे एंड ये तो scary cat nap है जल्दी भागो यहां से जल्दी भागो यहां से वो cat nap और huggy-buggy दोनों के दोनों हमारी तरफ आ रहे हैं लेकिन भाई हम लोग भाग भी तो नहीं सकते यहाँ पर door lock है हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं यार हाँ यार हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते गाईस हम लोग फस गए हैं प्लीज आप लोग हमें बचा लो प्लीज हमें इन cat nap से बचा लो यह तो हमारी तरफ ही आ रही हैं इन लोगों ने सारे के सारे passengers को भी जान से मार दिया है सिर्फ हाँ वाट यह क्या था गाईस इसका मतलब हम लोग क्या कोई सपना देख रहे थे येस गाईस हम लोग सपना देख रहे थे एंड वो क्या सपना था इतना ज़ादा खतरनाक सपना भी होता है मैंने तो कभी सोचा नहीं था यार भाई उड़ जा हम लोग एक सपना देख रहे थे वेट भाई वो एक सपना था इतना ज़्यादा क्रीपी एंड उसके अंदर हगी बगी एंड कैट ने भाई साब इतने खतरनाक मॉंस्टर्स आ गयते हमारी ट्रेन के अंदर हाँ यार वो बहुत ही खतरनाक सपना था लेकिन भाई हमारी साही के सारी विंडो देख इनके शीशे गाये बोच चुके हैं लेकिन यह सब लग रहा है कोई ना कोई तो कर रहा है और यह हमाला रियल वर्ल्ड है भाई रियल वर्ल्ड इसका मतलब हमारे रियल वर्ल्ड में भी कोई ना कोई आ चुका है जिसने की हमारी सारी के सारी विंडो के जो कांच हैं वो तोड़ दियें भाई ऐसा कैसे हो सकता है वो तो एक ड्रीम था है एंड हमारी वर्ल्ड में इतनी दिनों से कोई नहीं आया है एंड अब क्यों आएगा भाई क्योंकि हम लोग एक बहुत ही खतरनाक सपना देख खरा रहे है एंड उसी सपने में से मुझे लग रहा है वो केटनेप हमारे रियल वर्ल्ड में भी आ चुकी है मुझे बहुत डर लग रहा है भाई उसी ने हमको एक साइन दिया है क्योंकि हमारी विंडो को तोड कर अच्छा भाई लेकिन तू पागल है किया भाई ड्रीम से कोई कैसे आ सकता है नहीं भाई ये माइंक्राफ्ट की मतलब जादू ही दुनिया है यहाँ पे कुछू भी हो सकता है और कोई कहीं से भी आ सकता है चाहे वो सपना हो और चाहे वो रियालिटी हो कोई भी इंसान और कोई भी मॉंस्टर कहीं से भी आ सकता है भाई लेकिन घर के बार हमारे कौन है यार ये इतनी देर से आवाजे कर रहा है अबे ओ माई गॉड ये देखो स्कैरी कैटनेप मिस्स डिलाइट एंड हगी बगी तीनो के तीनो मैंने कहा था ना हमारे ड्रेम से बाहर आकर हमारे घर के बाहरी खड़े हुए हैं हमको मारने के लिए भाई ये तो वही लोग है जो हमारी ट्रेन में आये थे एंड मिज़े लग रहा है कि ये इस बार हमें नहीं छोड़ेंगे ये पांचो के पांचो बहुत जदा गुसे में लग रहे हैं हाँ भाई ये लोग हमें मारने के लिए ये लोग हमें वहां पर मार नहीं पाये थे उस टाइम हमारी आख खुल गई थी एंड हमारा सपना एंड हो गया था यार एंड भाई एंड सपना एंड होती ही ये लोग वहां से बाहर आकर यहां पे आ चुके हैं कुछ करना पड़ेगा हमें पहले अपनी बेस्मेंट के अंदर जाना पड़ेगा अगर हमें अपनी जान बचानी है न तो हमें यहीं पे रहना पड़ेगा कुछ दिनों के लिए या फिर कुछ घंटों के लिए जब तक कि वो सारे के सारे जो मॉंस्टर्स हैं वो हमारे वर्ल्ड से बाहर नहीं चले जाते हमारे घर से बाहर नहीं चले जाते लेकिन चलो चेक करते हैं कि वो लोग क्या कर रहे हैं हाँ अबे ये सब के सब यहाँ पर कैसे आगे अरे मारो इनको अबे ये लोग यहाँ पर क्या कर रहे है अबे शिट यार ये क्या है भाई ये क्या हो रहा है मेरे साथ चोड़ो यार भागो यहां से भागो जल्दी जल्दी भागो लेकिन गाइस मेरा भाई कहाँ पर चला गया मुझे नहीं बता मेरा भाई कहाँ चला गया एंड वो है कहाँ पर यार लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे भाई को स्केरी कैटनेप ने मिलकर उन सारे के सारे मॉब ने मिलकर मेरे भाई को किडनेप कर लिया है मुझे ऐसा ही लग रहा है एंड पक्का वो बहुत ही बड़ी मुसीवत में होगा गाइस मुझे अपने CCTV कैमरा में चेक करना पड़ेगा कि आकर मेरा भाई कहां पर है कहीं वो मेरे घर के नीचे तो नहीं है और कहीं उसको बंदी तो नहीं बना लिया उन लोगों ने मुझे चेक करना पड़ेगा अपने कैमरे के अंदर तो चलो गाईस अपने कैमरे के अंदर चेक करना शुरू करते हैं कि मेरा भाई कहां पर है क्योंकि मुझे उसे ढोंड कर अपने पास वापस लाना पड़ेगा एंड उस कैटनेप को अपने घर से भगाना पड़ेगा So let's check it out क्या हो रहा है भार हां ये क्या मेरा भाई तो वहां कुर्सी पर बंदी बना हुआ है उन लोगोंने मिलकर उसे पकड़ लिया है एंड वो सारे के सारे मिलकर उसे अकेले को मार रहे है बिचारा वो कुछ कर भी नहीं पा रहा है बिचारा वो पतानी क्या कर पाएगा हां वो लोग उसका खाना भी छीन रहें बचारे से एंड गाईस मिस डिलाइट स्केरी कैटनेप एंड हगी बगी एंड पता ने उसका नाम क्या है इतने सारे मॉंस्टर अकेले मिलकर मेरे एक अकेले भाई को मार रहे है यार ये बहुती गलत बात है उस बिचारे अकेले ने इनका बिगाड़ा ही किया है लेकिन मैं अब जाने वाला हूँ अपने भाई को बचाने के लिए वो देखो सामने वो रहे मॉंस्टर्स एंड वो रही मेरे सामने मिस डिलाइट जो की सामने खड़ी हुई है दोस्तो मुझे कुछ करना ही पड़ेगा लेकिन गाईज मैं जाने वाला हूँ इस घर के पास एंड अपनी गन से इनको मारने की कोशिश करने वाला हूँ अगर मेरा लग अच्छा हुआ तो मैं इनको मार दूँगा लेकिन अगर मेरा लग बैड हुआ तो ये लोग मुझे मार देंगे वो देखो ये लोग मेरे निशाने के बिलकुल उपर है मैं चाहूँ तो इन्हें मार सकता हूँ लेकिन ये देखो मिस डिलाइट मुझे देख रही है यार्क हाँ मुझे लगता है Miss Delight ने मुझे देख लिया है उसके हाथ मेरा भाई अरे मेरा भाई तो यहां पर खड़ा हुआ है मुझे लगता है कि मेरा भाई चाहता है कि मैने नहीं मारूं बलकि मैं उसे बचाने के लिए इस गर के अंदर आउं ठीक है मेरे भाई मैं तेरा इशारा समझ गया मैं तुझे बचाने के लिए तेरे घर के अंदर आऊंगा ना कि यहां से इने गोली से मारूंगा ठीक है एंड वैसे भी मेरे पास कोई अच्छा वैपन नहीं है जिससे कि मैं इने मार सकूँ सिवाए इस गन के लेकिन मैं गन से इतने सारों को मार नहीं सकता क्योंकि इन लोगोंने बहुत सारे सिक्योर्टी गार्ड भी लगा कर रखे हुए हैं यहां पर जो कि मुझे अंदर गुसने नहीं देंगे इसलिए मुझे बहुत ही चाला की से वहां पे जाना पड़ेगा तो गाईस मैं वहां पे जाने वाला हूँ अपना प्रास हूँ और वो मुझे पहचान ही नहीं पाएंगे यह देखो यह देखो मैंने पहन लिया आरे वाह मुझे कोई पहचान नहीं पाएगा अब एंड मैं शांती से जाके उस कैटनेप की बच्ची को पकड़ सकता हूँ और अपने भाई को वहां से निकाल सकता हूँ ले यह हमेशा हमेशा के लिए मुझे एक बहुत ही बड़ी जेल के अंदर बंद कर देंगे चलो सामने की तरफ चलते हैं वो सबी के सबी जो मॉंस्टर थे ना वो सब बाहर निकलाएं घर से लेकिन ही सब बाहर निकल कर क्यों आ चुके हैं लेकिन एक बहुत ही अच्छी बात ह यह लोग मुझे देख नहीं पा रहे हैं, अरे वा, यह लोग मुझे देख ही नहीं सकते, क्योंकि मैंने तो गास वाले कपड़े पहन रखे हैं, ग्रीन, ग्रीन, ओके, तो यह लोग मुझे नहीं देख पाएंगे, चलो मैं यहाँ पर अपना लैपटॉप रखता हूं, मैं तो फस गया यार, मेरा सारा गेम ओबर हो चुका है, तो गाई जब टाइम आ चुका है, एक बार फिर से इस घर के अंदर जाने की कोशिश करने का, लेकिन वो देखो, वो तो अपने घर के ऊपर से मुझे देख रहे हैं, मतलब उन्हें पता लग चुका है कि मैं उनके घर में गुसने वाला हूँ, इसलिए वो लोग अल्रेडी मेरा इंतजार कर रहे हैं मुझे पकड़ने के लिए, लेकिन मैं इतना बड़ा बेपकूफ नहीं हूँ, जो मैं दो बार असे गेट से जाऊंगा भाई, मेरे पास एक बहुत ही अच्छा एडिया है, गाईस मैं ए इस घर के अंदर, हम लोग को कुछ ऐसा गड़ा करना है, कि जिसकी हेल्प से हम लोग डायरेक्ट इसके अंदर निकले जाके, यानि कि हम लोग डायरेक्ट अपने भाई के घर में जाकर निकलें, एंड अपने भाई को बचा कर वहाँ से भाग लें, लेकिन ये काम बहुत ह डिफिकल्ट होने वाला है दोस्तो, इसको करना इतना भी आसान नहीं है, जितना आप लोग समझ रहे हो, क्योंकि अगर मुझे वो मुझे वो मौन्स्टर वहाँ पे मिल गए न, तो वो मुझे मेरे भाई से भी जाधा खतरनाक सजा देने वाले हैं, इसलिए मुझे एक, हा अबे यार ये लावा भी न, कितना परेशान करता है, इस लावा को बंद करो यार इसको बंद करो, प्लीज बंदो जा, प्लीज, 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 ओके तो बंदो चुका है, अपनी खुदाई को शुरू करते हैं दोस्तो, लेट्स गो, हमें अपने काम को रोकना नहीं ह चाहें कुछ भी हो जाए चलो आगे बढ़ते हैं वैसे ये काफी बड़ा काम है सो दोस्तो हम लोग यहां पहुंच चुके हैं लेकिन वो लोकेशन नहीं मिल रही है जिससी कि हमें पता लग सके कि मेरे भाई का घर आ चुका है सो वो शायद लोकेशन आने ही वाली है देखते हैं वो कितनी देर में हमें मिलती है हाँ अल्मोस्ट हम लोग घर के पास ही आ चुके हैं बस हमको थोड़ा सा और खोदना है फिर तो हम लोग घर पर ही आ जाएंगे लेकिन गाईस मैं उपर जाने वाला हूँ एक बो यह देखो मेरे सामने तो यह सब खड़े हुए हैं और हम मैं क्या करूँ हाँ मिरे को बहुत डर लग रहे मैं क्या करूँ हाँ भाई भागो यहां से जल्दी भाई मुझे नीचे जाना पड़ेगा यार ये ठीक रास्ता नहीं है से बंद करो फटाफट अच्छा हुआ उन लोगों ने मुझे नहीं देखा मैंने उनको देख लिया मतलब मैं अपनी मौत को टक से चुके वापस आ चुका हूँ जल्दी यार हमें जाना पड़ेगा सीक्रिट बेस्मेंट बना कर हम लोग ऐसे वहां पर बिल्कुल भी नहीं जा सकते यार पता नहीं यह रास्ता कितना लंबा है बहुत देर हो चुकी है लेकिन मैं यहां पर पहुंच नहीं पा रहा हूँ मुझे लगता है वो घर आ चुका है मुझे लगता है कि वो फाइनली आ चुका है जिस घड़ी का मुझे इंतजार था वो टाइम आ चुका है हाँ ये वही घर है शायद मेरा भाई यहीं पर होगा उसको मैं यहां से भगा के लेके जाने वाला हूँ चलो चलते हैं देखते हैं हाँ यह वही घर है यहाँ पर अभी कोई भी नहीं है और मेरा भाई भी यहाँ पर नहीं है और ना यहाँ पर कोई मॉंस्टर हाँ मेरा भाई तो यहाँ पर है अरे वाव वाव हेलो भाई यह देख मैं तुझे बचाने के लिए आचुका हूँ यहाँ पर देख ले प्लीज अरे यार पताने भाई कब मेरे को बचाने के लिए आएगा एंड मुझे यहाँ पर कब तक रहना पड़ेगा भाई मैं तुझे बचाने आचुका हूँ जरा यहाँ तो देख एक बर कि इसके बाद मैं तरी को सारी की सारी बातें बताऊंगा कि मैं कैसे यहां पर आया ओके लेकिन भाई ये क्या इतनी बड़ी सुरंग लिकन ये लोग कौन है ओवे ये लोग तो आ चुके हैं हमारे पीच्छे पीच्छे अरे भाई भाग बहुत बड़ी घलबर्ड हो गई उन हाँ आज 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 फट अफट यार वह तो नुम्हें पीछे लीए पाश चुके ये हैं फट अखिंडर की अंदर चल लेट्स गू ब्रक्राइब ऑसरे जल्दी आ हुआ जल्दी आ हैं वह सब आपक्सकुन्हे पीछी पीछी यार वो तो हमारे पीछे पीछी बिच्छी जल् वो नीचे हमारे gate पर खड़े हुए हैं यार ये तो उपर आ चुके हैं यार ये तने powerful हैं कि वो उपर ही आ चुके हैं नो ब्रो वो already उपर ही खड़े थे तो भोल गया क्या हाँ वो उपर ही खड़े हुए थे एंड हम लोग अब क्या करें भाई वो दीख शायद ये लोग यहां से कभी नी जाएंगे जब तक ये हमारा घ़र तोड़ नी देंगे और जब तक ये हमें पकर नी लेंगे ये लोग कहीं नी जाने वाले भाई इतनी देर हो चुकी है लेकिन ये लोग अभी तक ने गए आखिर ये लोग जाएंगे कभ हाँ यार ये लोग जाएंगे नी रहें भाई प्लीज जाओ यहां से मैं तुमारे हाथ पैर जोड़ता हूँ प्लीज यहां से चले जाओ प्लीज मैं तुमारे हाथ पैर जोड़ता हूँ मिस डिलाइट and huggy-buggy catnap प्लीज जाओ यहां से प्लीज प्लीज चले जओ प्लीज बेयारी लोग तो हस रहे हैं लेकिन बाई ये देख ये तो सच मुझ्छ जा रहे हैं अरे वाँ भाई वो लोग कहीं पे जा रहे हैं वो लोग कहीं तो पक्का जा रहे हैं अरे वाँ इसका मतलब वो लोग बिल्कुल हमारे बगल में ही रहते हैं वो सामने वाले टावर के अंदर चले गए हैं इसका मतलब भाई वो नेक्स्ट नाइट में जरूर आएंगे हमें मारने के लिए हाँ वो अगली बार भी आ सकते हैं हमें उनसे बचकर रहना पड़ेगा